हेलो बच्चों, मैं हूं विवेक और आप देख रहे हो आपका फेवरेट चैनल PRAGYA PRABODHINI। बच्चों, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने टेक्सोनॉमी के बारे में पढ़ा था। याद करो, थोड़ा सा मैं एक मिनट लूँगा रिवीजन के लिए। उससे पहले जिन्होंने भी मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो अपडेट मिलते रहे, ठीक है। और अगर आपको मेरे कंटेंट अच्छी लग रहे हैं तो अपने दोस्तों में भी शेयर करें। चलो टाइम ना वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। एक मिनट पिछले लेक्चर का रिवीजन। कल हम लोगों ने स्टार्ट किया था टेक्सोनॉमी। क्या स्टार्ट किया था? टेक्सोनॉमी। और टेक्सोनॉमी में क्या देखा था? टेक्सोनॉमी देखा था। टेक्सोनॉमी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, टैक्सिस और क्या, नोमोस। टैक्सिस का मतलब अरेंजमेंट, नोमोस का मतलब लॉ। सबसे पहले देने वाला साइंटिस्ट एपी डेकेंडोले। टेक्सोनॉमी तीन स्टेप को फॉलो करता था, first identification, then nomenclature, then classification. उसके बाद हम लोगों ने देखा था सिस्टमेटिक। सिस्टमेटिक में भी टेक्सोनॉमी के सारे स्टेप फॉलो होते थे और उसके बाद और क्या ऐड हो जाता था उसमें, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी। ये बात हो गई थी सिस्टमेटिक की। उसके बाद हम लोगों ने देखा था टेक्सोनॉमी के दो ग्रुप, टेक्सोनॉमी दो तरह का टेक्सोनॉमी देखा था, साइटोटैक्सोनॉमी और chemotaxonomy. Cyto cytological information, cell के इंफॉर्मेशन पे डिपेंड करता था, वहीं कीमो केमिकल कंस्टिट्यूएंट पे डिपेंड करता था, ठीक है। तो ये सब हम लोगों ने कल के क्लास में देखा था, ठीक है। और देखा था क्या मैक्सिमम डाइवर्सिटी कहाँ है, rain forest, tropical rain forest में, और सेकेंड मैक्सिमम कोरल रीफ्स में, ठीक है। चलो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं nomenclature. क्या स्टार्ट करते हैं? nomenclature. बच्चों, nomenclature सबसे पहले देने वाले जो साइंटिस्ट थे वो थे कैरोलियस लीनियस। शायद आप लोग सभी ने सुन रखा होगा, जिन्होंने सबसे पहले nomenclature, scientific nomenclature living organism का स्टार्ट किया, ठीक है। सबसे पहले बात आती है nomenclature की जरूरत क्यों पड़ी। तो बच्चों देखो, अलग अलग रीजन में अलग अलग प्लांट, अलग अलग animal पाए जाते हैं, उसको अलग अलग रीजनल लैंग्वेज में उसके उसका अलग अलग नाम से जाना जाता है। जब कोई साइंटिफिक वर्क होता तो उसको अब अलग, वो साइंटिस्ट अलग नाम से, वो साइंटिस्ट अलग नाम से, ऐसा ऐसा हो रहा था। तो फिर जो है कैरोलियस लीनियस जो थे, सबसे पहले उन्होंने बताया कि सारे ऑर्गेनिज्म का एक साइंटिफिक नाम भी होना चाहिए जो कि स्टडी के लिए आसानी रहेगा, स्टडी में यूज होगा, ठीक है। तो इस वजह से nomenclature की जरूरत पड़ी। और सबसे पहले nomenclature करने वाले कौन थे? लीनियस थे, कैरोलियस लीनियस, जिन्होंने अपने अपना बुक स्पीसीज प्लांटेरियम प्लांटेरियम में इसको बताया, ठीक है।
बच्चों, nomenclature binomial सिस्टम, बाइनोमियल मतलब दो नाम का सिस्टम nomenclature किया गया जो कैरोलियस लीनियस के द्वारा, उसमें दो नाम का यूज किया गया। कोई भी स्पीसीज का जो nomenclature किया गया उसमें दो नाम यूज किया गया, ठीक है। तो पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन बाइनोमियल सिस्टम का। बाइनोमियल सिस्टम सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया? कैरोलियस लीनियस के द्वारा, ठीक है। कैरोलियस लीनियस जो है, Linnaeus use this nomenclature system for first time on large scale and propose scientific name of many plants and animal. और उन्होंने क्या किया, बहुत सारे प्लांट और animal का साइंटिफिक नेम दिया, ठीक है। तो बाइनोमियल सिस्टम का फाउंडर कौन हुए? लीनियस हुए। कौन? लीनियस। बच्चों, लीनियस जो थे, सबसे पहला वो अपना जो ये साइंटिफिक नेम के बारे में सबसे पहला बुक जो पब्लिश किए, स्पीसीज प्लांटेरम। क्या नाम था उस बुक का? स्पीसीज प्लांटेरम, जो कि 1 मई 1753 में पब्लिश्ड हुआ था, ठीक है। जो बाइनोमियल सिस्टम की शुरुआत था, उस समय बाइनोमियल सिस्टम ऑफ प्लांट शुरुआत किया गया। उसके बाद बहुत सारे प्लांट, उससे पहले जो भी नाम प्लांट का दिया गया था, जो भी नाम था, ठीक है, वो सारे नाम रिजेक्ट कर दिए गए, आज उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता, सबको रीनोमेनक्लेचर उसके बाद किया गया, ठीक है। और लीनियस जो है सारे animal का जो फर्स्ट एडिशन में उन्होंने किसका नाम, किसका बाइनोमियल सिस्टम, binomial nomenclature किया? प्लांट का। वहीं animal का nomenclature उन्होंने कौन सा एडिशन में किया? टेंथ एडिशन में, सिस्टमा नेचुरे के टेंथ एडिशन में उन्होंने एनिमल्स का नाम भी साइंटिफिक नाम मतलब बाइनोमियल सिस्टम में लाया, ठीक है। और टेंथ एडिशन कब आया? टेंथ एडिशन 1758 में आया, जब उसके बाद जो है animal के साइंटिफिक नेम का शुरुआत माना जाता है, ठीक है। तो ये सब जनरल बातें थी, ठीक है, थोड़ा सिलेबस से, मतलब ncert हट के, सिलेबस से नहीं, क्योंकि पहले के पीएमटी में ये सब जैसे स्पीसीज प्लांटेरम बुक किसकी है ये सब पूछा गया है, कौन से एडिशन में मतलब animal का नाम रखा गया, कौन से animal के बारे में नाम के नामकरण किया गया, किसमें इसमें प्लांट का किया गया, ये सब पहले के एडिशन, पहले के एग्जाम में पूछे हुए, पहले पीएमटी में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए सिलेबस से तो बाहर नहीं कह सकते, बट हाँ अभी ncert बेस्ड ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, फिर भी मैंने बता दिया। चलो नेक्स्ट चलते हैं। देखो nomenclature करने के लिए पूरा वर्ल्ड में फाइव कोड का यूज किया जाता है, फाइव ऑर्गेनाइजेशन है जो nomenclature को डिसाइड करती है, ठीक है। देखो organisation which decide the rules of nomenclature and classification of the कंसर्न ऑर्गेनिज्म, जो रिलेटेड ऑर्गेनिज्म है उसका नाम जो है कौन डिसाइड करती है, उसके लिए पांच कोड है, पांच कोड ऑफ nomenclature है जो फाइव ऑर्गेनाइजेशन है जो डिसाइड करती है। सबसे पहला आईसीबीएन, सबसे पहला आईसीबीएन, आईसीबीएन इसका फुल फॉर्म क्या है? International code of botanical nomenclature, international code of botanical nomenclature. बच्चों इस बात को याद रखना है, अच्छे से याद रखना है, इस फुल फॉर्म को याद रखना है। क्यों? क्योंकि ये ncert में दिया हुआ है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, फुल फॉर्म पूछे जा सकते हैं, ठीक है। खास करके एम्स के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते थे, कुछ ना कुछ फुल फॉर्म पूछे जाते थे। अब तो एम्स भी neet में आ गया है, तो अब तो और चांस पड़ गए ये सब क्वेश्चन आने के, इसलिए याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है ICZN, international code of zoological nomenclature, ICZN international code of zoological nomenclature, ठीक है। देखो बच्चों, ऑफ और फोर में थोड़ा याद रखना है, थोड़ा डिफरेंस याद रखना है। देखो पुराने वाले जो 11th के ncert है उसमें जो है ये आईसीबीएन का full form international code for botanical nomenclature दे रखा है, international code for botanical nomenclature दे रखा है, वहां पे फॉर नहीं होगा, वो पुराने वाले ncert में गलत दे रखा है, ठीक है। वहां पे ऑफ होगा, काट के ऑफ कर लेना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है ICNB, international code of nomenclature for bacteria. Bacteria वाला में फॉर आ रहा है, ये याद रखना है, international code of nomenclature for bacteria, ठीक है। ICTV, international committee for taxonomy और viruses, international committee for taxonomy for और वायरसेस। नेक्स्ट है ICNP, international code of nomenclature for cultivated plant. ये पांच कोड थे जिसके फुल फॉर्म आपको अच्छे से याद रखने हैं। तो समझ में आ रही है बात? चलो ये सब जनरल बातें थी, बट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं, रूल्स ऑफ nomenclature. ICBN जो बॉटनिकल नेम जो प्लांट का रखा गया, जो लिनियस ने बताए उस हिसाब से क्या रूल है nomenclature, कोई भी प्लांट का nomenclature या फिर animal का nomenclature कैसे किया जाता है, कैसे उसका साइंटिफिक नेम रखा जाता है, इसके लिए जो रूल है आईसीबीएन का वो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहला रूल जो है क्या है? सबसे पहला रूल है according to botanical name system, botany binomial system of nomenclature. Binomial system of nomenclature के हिसाब से कोई भी जो ना ये animal का स्पीसीज का नाम है वो जो है दो वर्ड से मिलके बनेगा। कितने वर्ड से मिलके बनेगा? दो वर्ड से मिलके बनेगा। पहला जो वर्ड होगा वो जेनरिक नेम होगा, जो कि नेम ऑफ जीनस को बताएगा। क्या बताएगा? नेम ऑफ जीनस बताएगा। वहीं दूसरा वर्ड जो होगा स्पेसिफिक एपिथेट को बताएगा। क्या, किसको बताएगा? स्पेसिफिक एपिथेट को बताएगा। जैसे देखो यहाँ पे पोटैटो का साइंटिफिक नेम लिखा गया है सोलेनम ट्यूबरेसम। क्या लिखा गया है? सोलेनम ट्यूबरेसम। यहाँ पे देखो बच्चों, सोलेनम जो है जेनेरिक नेम मतलब जीनस को बता रहा है। क्या बता रहा है? जीनस का नाम बता रहा है, सोलेनेसी। सोलेनम क्या बता रहा है? जीनस का नाम बता रहा है। वहीं ट्यूबरेशम जो है स्पेसिफिक एपिथेट है। क्या है? स्पेसिफिक एपिथेट है। नेक्स्ट, मैंगो का साइंटिफिक नाम लिखा गया है मैंगीफेरा इंडिका। क्या लिखा गया है? मैंगीफेरा इंडिका मैंगो का साइंटिफिक नेम है। बच्चों याद रखना, साइंटिफिक नेम भी याद रखना है। देखो ये जेनरिक नेम मैंगीफेरा क्या हो गया? Generic name name of genus. Indica क्या हो गया? स्पेसिफिक एपिथेट। क्या हो गया? स्पेसिफिक एपिथेट। ठीक है, देखो अब नेक्स्ट जो रूल है तो अकॉर्डिंग टू आईसीबीएन, आईसीबीएन ने क्या बताया, जो प्लांट का nomenclature में होगा उसमें टोटोनिम्स का यूज नहीं किया जाएगा। टोटोनिम्स का यूज नहीं किया जाएगा मतलब क्या है? Generic name and specific epithet should not be same in plant. Plant में जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट दोनों कभी भी सेम नहीं हो सकता। ये रूल है किसका? आईसीबीएन का रूल है। ठीक है, जैसे मैंगीफेरा मैंगीफेरा ऐसा नाम नहीं हो सकता, ये नाम कभी नहीं हो सकता। ठीक है, लेकिन आईसीजेडएन ने क्या बोला? आईसीजेडएन जो animal का nomenclature करता है के लिए कोड अभी हम लोगों ने देखा था, तो उन्होंने क्या बोला, जो टोटोनिम्स का यूज होगा किसके लिए वैलिड होगा? टोटोनिम्स animal nomenclature के लिए टोटोनिम्स वैलिड होगा। ठीक है, जैसे नाजा नाजा, देखो तो यहाँ पे जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट दोनों सेम है। सेम है कि नहीं है? नाजा नाजा जो कि साइंटिफिक नेम है किसका? इंडियन कोबरा का। नेक्स्ट है रेटस रेटस, किसका साइंटिफिक नेम? रैट का। तो देखो तो यहाँ पे टोटोनिम्स का यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? टोटोनिम्स का यूज होने मतलब दोनों वर्ड सेम है कि नहीं है? स्पेसिफिक एपिथेट और जेनरिक नेम दोनों सेम है। ठीक है, चलो नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट रूल है जो जेनरिक नेम है, जेनरिक नेम जो लिखा जाएगा, कोई भी साइंटिफिक नेम लिखते समय जेनरिक नेम जो लिखा जाएगा हमेशा कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा। हमेशा किस में लिखा जाएगा? कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा। और स्पेसिफिक नेम का जो फर्स्ट लेटर है वो क्या होगा? स्मॉल लेटर होगा। स्पेसिफिक एपिथेट का जो फर्स्ट लेटर है वो क्या होगा? स्मॉल लेटर में लिखा जाएगा। ठीक है, जैसे क्या मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका, यहाँ आप देख रहे हो मैंगीफेरा क्या है? जीनस का नेम है, जेनरिक नेम है, तो उसमें क्या है, एम जो है कैपिटल है, वह इंडिका जो स्पेसिफिक एपिथेट है उसका जो है I, first letter I small में लिखा गया है। समझ में आ रही है बात? याद रहेगा। नेक्स्ट रूल जो है, नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं और अपना अगला रूल है यहाँ देखते हैं, देखो फोर्थ नंबर की रूल क्या कहता है, जब इसको हम हैंड रिटन मतलब हाथ से लिखेंगे, जो भी साइंटिफिक नेम है उसको हाथ से लिखा जाएगा, हैंड रिटन होगा या फिर टाइप किया जाएगा, ठीक है। तब उसको जो है सेपरेटली अंडरलाइन करना है, सेपरेटली अंडरलाइन करना है, बट और या फिर उसको जो है जैसे टाइपिंग में अब हाथ से तो इटालिक हम लिख नहीं सकते, तो हाथ से जब भी हैंड रिटन लिखेंगे उस समय जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट दोनों को सेपरेटली लिखना है और सेपरेटली दोनों को अंडरलाइन भी करना है। बट जब प्रिंटिंग के समय, टाइपिंग के समय उसको किसको कैसे लिखना है, इटालिक में लिखना है। और इटालिक में ही क्यों लिखना है, क्योंकि इटालिक ये इंडिकेट करता है उसका जो है लैटिन कैसा है, लैटिन ओरिजिन है, उसका ओरिजिन कैसा है, लैटिन ओरिजिन है, ठीक है। नेक्स्ट रूल यहाँ तक समझ में आ रही है, कोई दिक्कत नहीं ना। नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल यह कहती है जो साइंटिस्ट नामकरण कर रहा है, जो साइंटिस्ट कोई भी ऑर्गेनिज्म का नामकरण कर रहा है उसका नाम जो है लास्ट में स्पेसिफिक एपिथेट के बाद छोटा में लिखा जाएगा। जैसे लिनियस का लिन, लिनियस का लिन लिखा गया है, ठीक है, जो साइंस लिनियस का लिन लिखा गया है। देखो, name of scientist who propose nomenclature should be written in short after the specific epithet. जो कि जो उस नाम को प्रपोज किया है उसका नाम जो है शॉर्ट में लिखा जाएगा। जैसे आम का नाम मैंगीफेरा इंडिका किसने दिया, लिनियस ने रखा, तो लास्ट में लिन शॉर्ट में लिखा गया है। अब देखो बच्चों, लिन को मतलब साइंटिफिक जो साइंटिस्ट का जो नाम यूज किया जाएगा उसको ना तो हमको अंडरलाइन करना है ना ही इटालिक करना है, बस उसको सिंपल अल्फ़ाबेट में लिखना है, मतलब रोमन लेटर में सिंपल रोमन में लिख देना है। और कैसा होना चाहिए उसका एब्रीविएशन, जैसे लिनियस का लिन यूज होगा, ठीक है। उसके बाद जो भी साइंटिफिक नेम है वो हमेशा या तो लैटिन या फिर ग्रीक लैंग्वेज से ओरिजिन लिखा जाना चाहिए, उसमें लिखा जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज क्या माना जाता है, डेड लैंग्वेज माना जाता है। समझ में आया? अब देखो, कोई भी स्पेसिमेन है, टाइप ऑफ स्पेसिमेन जो कि हर्बेरियम शिफ्ट, हर्बेरियम क्या होता है इसी चैप्टर के लास्ट में हम पढ़ेंगे, ठीक है। जो newly discovered plant should be placed in herbarium. अब बताओ, जो भी नया प्लांट उसका nomenclature किया गया उसको हमको क्या रखना पड़ेगा, हर्बेरियम में रखना पड़ेगा। हर्बेरियम क्या होता है जब हम देखेंगे वहां पे इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो, तो ये रूल क्या किसके बारे में थे, ये सारे रूल बाइनोमियल सिस्टम के nomenclature के बारे में थे। और आईसीबीएन और आईसीजेडएन दोनों के लिए ये रूल अप्लाई होता है। कहाँ अलग होता है वो हमने देखा। टॉटोनिम्स animal के लिए यूज नहीं किया, यूज किया जाएगा, वैलिड होगा, वहीं प्लांट के लिए वैलिड नहीं होगा, ठीक है। समझ में आ रही है बात?
चलो बच्चों देखो, सेकंड ये बाइनोमियल सिस्टम के बाद ट्राइनोमियल सिस्टम ऑफ nomenclature भी आया, बट अभी भी मोस्ट एक्सेप्टेड कौन सा है? बाइनोमियल सिस्टम ही है। देखो ट्राइनोमियल सिस्टम को देने वाले साइंटिस्ट का नाम है हक्सले और स्ट्रिकलैंड। स्ट्रिकलैंड किसने दिया? हक्सले और स्ट्रिकलैंड, ठीक है। उनके अनुसार से जो भी नाम है, जो भी नाम है ऑर्गेनिज्म का, वो तीन लेटर से मिलके बना हुआ होना चाहिए। पहला जो है जेनरिक नेम, दूसरा स्पेसिफिक एपिथेट, तीसरा जो है sub specific epithet, new name of new variety. मान लो अलग अलग, जैसे अब देखो आजकल कॉलीफ्लावर जो बंधा गोभी है उसका भी आप लोग अलग अलग वैरायटी देखते होगे। अब कोई आपको जनरली तो आप ग्रीन देखते हो, लेकिन बहुत सारे कॉलीफ्लावर बन रहे हैं जो मतलब ये लाल कलर के हो रहे हैं, तो उसका ही अलग वैरायटी हो गया। तो उसका नाम जो है मतलब तीन लेटर का नाम होना चाहिए, जो उसी को sub specific epithet name of variety बताता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे कुछ नाम दिखाया गया है। First name is Brassica oleracea. Brassica oleracea जो है ये Bryoteris, Brassica oleracea Bryoteris, Brassica oleracea generally गोभी का साइंटिफिक नेम है। वहीं पे बॉट्रिटिस, बॉट्रिटिस लग गया तो क्या हो गया, कॉलीफ्लावर को ये बता रहा है, जो गोभी का एक स्पीसीज है, अलग वैरायटी है, है कि नहीं है। Brassica oleracea capitata, capitata, Brassica oleracea capitata किसका है, कैबेज, कैबेज का, ठीक है, बंधा गोभी का। और ब्रेसिका ओलेरेसिया बॉट्रिटिस किसका है, कॉलीफ्लावर फूल गोभी का। नेक्स्ट नाम जो है ब्रेसिका ओलेरेसिया कोलोरापा किसका है, नॉल नॉल, क्या पढ़ते हैं इसको, नॉल नॉल, यहाँ पे के एच लिखा गया है, गलत है, नॉल नॉल है, ठीक है। देखो जेनरिक नेम, स्पेसिफिक एपिथेट और उसका वेराइटी यानी सब स्पेसिफिक एपिथेट, इस तरह से nomenclature खत्म हुआ, ठीक है। चलो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कंटिन्यू करेंगे किस चीज़ को, क्लासिफिकेशन को। नेक्स्ट लेक्चर में क्या देखेंगे हम लोग, क्लासिफिकेशन, ठीक है, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो बच्चों अभी तक जो भी पढ़ा प्लीज़ उसको फिर से पढ़ना, और जहां नहीं समझ में आए कमेंट करना, लाइक वीडियो अच्छी लगे, कंटेंट अच्छी लगे हो आपको तो प्लीज़ लाइक करो और दोस्तों में सब शेयर करो, ठीक है। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन के बारे में, ठीक है। चलो thank you, have a nice day.